नमस्कार दोस्तों, आज के इस video में हम सीखेंगे कि pf ka paisa आप कैसे निकाल सकते हैं घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन या अपने लैपटॉप के माध्यम से। देखिए, pf ka paisa निकालना बेहद आसान कर दिया गया है। अब आप अपने घर बैठे ही इसका पैसा बड़े ही आसानी से विड्रॉल कर सकते हैं। यहाँ पे तीन केस हो सकता है। पहला केस, आपने कंपनी छोड़ दिया है तो उस स्थिति में कैसे निकालना है। अगर आप कंपनी ज्वाइन है, अगर आप चाहते हैं कि pf ka paisa निकालना काम कर ही रहे हैं तो उस केस में कैसे निकालना है। और यहाँ पे अगर मान लीजिए आपने छः मंथ से अधिक का, काम किया है किसी कंपनी में, अगर आप चाहते हैं कि पेंशन के रूप में जो आपका पैसा जमा हुआ तो उसको निकालना, तो वो कैसे निकाल सकते हैं, तीनों का प्रोसेस बताएंगे और साथ ही स्टेटस चेक करने तक का प्रोसेस आपको समझ में आएगा। video को अभी तक लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर करिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि जो भी इस तरह का अपडेट होगा आपको मिल सकेगा। pf ka paisa निकालने के लिए आप अपने मोबाइल या लैपटॉप में जो भी ब्राउज़र है उसे ओपन करें, गूगल में सर्च करें online update S T M dot com लिखकर आपको सर्च करना है। आप इस Website पे आ जाएंगे जहां पे आपको सर्च का ऑप्शन मिलेगा। इस सर्च में आपको सिंपली पीएफ लिखकर यहाँ पे सर्च करना है। ये काम मोबाइल लैपटॉप दोनों से कर सकते हैं, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगा। प्रोसेस आप समझिए। यहाँ पे आप देखेंगे pf ka paisa kaise nikale online 2022, आप इस वाले पोस्ट पे क्लिक करेंगे जिसमें सारी डिटेल को बताई गई कि pf ka paisa कैसे आप निकाल सकते हैं। सबसे आसान तरीका आपको इस video में आपको बताने जा रहा है। इसमें आप सारी डिटेल को अगर आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, क्या फ़ायदे होंगे, क्या आपको नुकसान होंगे, क्या शर्तें रखी जाती है निकालने के लिए, तो ये सारी प्रोसेस आपको इसमें बताई गई है। आप देखने के बाद नीचे में आप देखेंगे डायरेक्ट आपको यहाँ पे दोनों लिंक मिलता है, ईपीएफओ का भी आपको लिंक मिलता है और डायरेक्ट UAN लॉगिन का मिलता है। तो आप डायरेक्ट UAN लॉगिन पे क्लिक करेंगे, इस पर जहाँ पे आपका जो भी UAN number होगा उसको डालेंगे, जो भी आपका पासवर्ड होगा उसको डालेंगे। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन का या साइन इन का, आप इस पर क्लिक करेंगे, आपका सारा डिटेल इस यहाँ पे दिखाएगा मेंबर प्रोफाइल में। सबसे पहला काम आपको करना है, यहाँ पे जो मैं मैनेज का ऑप्शन मिलता है इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे केवाईसी वाले पे क्लिक करके अपना केवाईसी डिटेल देख सकते हैं। तो यहाँ पे केवाईसी आपको ज़रूर यहाँ पे मैनेज पे आकर चेक कर लेना, जहाँ पे केवाईसी आपका अप्रूवल होना चाहिए, जिसमें आपका आधार, बैंक ये सब जो है लिंक होना चाहिए। अगर आपका एक लाख से अधिक होता है अमाउंट तो उस स्थिति में आपका पैन भी यहाँ पे लगाना पड़ सकता है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है ऑनलाइन सर्विस का, आप इस पर जब क्लिक करेंगे फर्स्ट में ये एक ऑप्शन मिलेगा क्लेम फॉर्म का, आप इस वाले पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको वेट करना है, इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा जहां पर आपको अकाउंट नंबर डालना है। अकाउंट नंबर वो डालना है जो आपने पीएफ के लिए दिया हुआ था। वो यहाँ पे आपको बताया गया कि कौन सा ब्रांच है, कौन सा आईएफएससी कोड है, उसी अकाउंट नंबर को डालना है और यहाँ से वेरीफाई आपको करना है। यहाँ पे वार्निंग आएगा, यहाँ पे आपको क्या करना है, एस कर देना है। उसके बाद आपका जो अकाउंट है वेरीफाई हो जाएगा। अब नीचे में एक ऑप्शन आपको हाईलाइट हो जाएगा प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम, आप इस वाले पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है, इस पे सारा डिटेल आपका देखने को मिलेगा। नीचे में यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे देखिए आपके सामने तीन केस हो सकता है। पहला केस है जो लोग कंपनी छोड़ चुके हैं उनको पीएफ निकालना है तो फर्स्ट ऑप्शन आपको मिल जाएगा ओनली पीएफ विड्रॉल। कोई ऐसे लोग होंगे जो छः महीना से अधिक काम कर लिए हैं, कंपनी में है ही, तो उनको पेंशन के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ऑप्शन मिलता है ओनली पेंशन विड्रॉल, आप इस पर क्लिक करेंगे। या आपको कंपनी में आप ज्वाइन किए हुए काम कर रहे हैं और आपको पेंशन निकालना है तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा लास्ट में पीएफ एडवांस। तो आप देख ले आपके पास जिस प्रकार का केस होगा उस अनुसार का ऑप्शन सेलेक्ट करिएगा। मेरे केस में जो बंदा है वो कंपनी छोड़ चुका है तो उनका पीएफ निकालना है, तो ये फर्स्ट ऑप्शन हम सेलेक्ट करते हैं। जैसे ही आप इस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे ओनली पीएफ विड्रॉल, तो आपके सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा जहां पे आपको एक फॉर्म अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। ये ज़रूरी नहीं है, इसको आप छोड़ें। नीचे आएंगे तो यहाँ पे एम्प्लॉय जो भी है जिनके नाम से आप पीएफ निकाल रहे हैं उनका जो भी एड्रेस होगा वो एड्रेस आपको फिलअप करना है। जो भी एड्रेस आधार कार्ड पे होगा उसी अकॉर्डिंग आप एड्रेस यहाँ पे फिलअप करेंगे। तो यहाँ पे दो कॉलम है, फर्स्ट वाला में आप अपना फुल एड्रेस लिख दें। यहाँ पे जो स्ट्रे वाले में है इसमें आप अपना वार्ड नंबर मेंशन कर दें या गली का जो भी नाम होगा वो आप मेंशन कर दीजिएगा। नीचे आएंगे, यहाँ पे आपसे स्टेट पूछा जा रहा है, अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे। स्टेट के अकॉर्डिंग जितने सारे जिला होंगे जिला का नाम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सिटी आपका जो भी होगा सिटी का नाम डालेंगे। आपका एरिया का जो भी पिन कोड होगा वो आपको डालना है। यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने के लिए दो ऑप्शन दिया गया है। पहला, या तो आप चाहे तो चेक अपलोड कर सकते हैं या नहीं तो पासबुक अपलोड करेंगे। जो भी होगा उसको अपलोड करना है, जिसका साइज बताया गया है कि हंड्रेड के बी में होना चाहिए, मैक्सिमम 500 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, जिसमें आपका अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड, ये सभी जो है उसमें मेंशन होना चाहिए। तो उस प्रकार आपको पासबुक को पहले सेलेक्ट करके यहाँ पे व्यू वाले पे क्लिक करना है। आपका व्यू पे क्लिक करेंगे आपका पासबुक दिखाएगा। यहाँ से इसको क्लोज करेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे आप। उसके बाद यहाँ पे टर्म को आपको एक्सेप्ट करना है। नीचे देखेंगे एक ऑप्शन मिलेगा गेट आधार ओटीपी। जो भी नंबर आधार से आपका लिंक होगा उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। इस पर आप क्लिक करेंगे, प्लीज़ वेट लिखेगा, थोड़ा सा वेट करें। आपका जो भी नंबर लिंक होगा आधार से, इसका चार डिजिट लास्ट का दिखाया जा रहा है, उस पर एक ओटीपी गया होगा, उस ओटीपी को इंटर करें और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है validate OTP and submit claim form, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जब आप ओटीपी वैलिडेट कर देंगे तो इस प्रकार एक मैसेज आएगा कि OTP verify successfully, e KYC update and PF final withdrawal claim form successfully submit. अब इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है click here to view PDF. आप इस पर जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पीडीएफ खुलेगा जिसमें आपके सारी डिटेल को मेंशन रहती है। इसको आप क्या करेंगे, डाउनलोड कर लेंगे। अगर आप किसी कस्टमर का पीएफ के लिए ऑनलाइन आवेदन किए थे तो इसको प्रिंट करके आप उसे दे सकते हैं। ये प्रक्रिया होने के बाद आपका पीएफ आने में थोड़ा सा समय लगेगा। जब भी आपका पीएफ का जब अमाउंट आएगा तो इसके लिए स्टेटस चेक करने के लिए स्टेटस चेक करने के लिए फिर से आपको online update S T M dot com के ऑफिशियल Website पे आना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा पीएफ स्टेटस। आप सिंपली इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपका जो भी आईडी पासवर्ड होगा वो आप डालेंगे, कैप्चा जो दिख रहा है आपको यहाँ पे आपको डालना है। फिर लॉगिन का ऑप्शन मिलता है, लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका जो भी मेंबर आईडी होगा यहाँ से सिलेक्ट करना है और यहाँ पे देखेंगे तीन ऑप्शन मिलेगा। पहला है व्यू पासबुक, जो कि न्यू ईयरली का, यानी आप इस ईयरली का देखना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको दिखा देगा कि क्या पीएफ का आपका क्या सीन है। अगर आप चाहते हैं कि नहीं मेरा ओल्ड यानी जितने सारे ट्रांजैक्शन है मेरे पीएफ का वो देखना है, तो आपको ऑप्शन मिलता है व्यू पासबुक, आप इस पर क्लिक करेंगे, आपका सारा यहाँ पे देखने को मिल जाएगा पुराना वाला, जो कि आपका टोटल जो भी पीएफ बैलेंस होगा, जो भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि कितना है। आप चाहे तो इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है व्यू क्लेम स्टेटस। तो जिस दिन आप अप्लाई करेंगे, जैसे हमने अभी अप्लाई किया, अभी इस पर क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पे नो रिकॉर्ड फाउंड इसलिए बता रहा है कि अभी कोई रिकॉर्ड यहाँ पे नहीं दिखा रहा। आप 24 से 48 घंटे बाद देखेंगे तो आपका अंडर प्रोसेस में दिखाएगा। अंडर प्रोसेस के बाद आपका जो ये सेटलमेंट दिखाएगा। उम्मीद रखिए जब आप ऑनलाइन करते हैं पीएफ के लिए तो आपका ये पैसा आने में करीबन 10 से 15 दिन लग ही जाता है। यहाँ पे देखा ये जाता है कि आपने जो भी पासबुक दिया है वो पासबुक आपने जो पीएफ के लिए जिस समय आप अप्लाई किया होगा तो वो पासबुक और जो अभी आपने अपलोड किया वो सही है या नहीं, ये सारी सही होता है तो फिर आपका पैसा 10 से 15 दिन में आ जाता है। तो मैंने सारी जानकारी को आपको डिटेल में बताने की कोशिश किया। कोई भी डाउट आपका बचा है तो प्लीज़ एक बार इस पोस्ट को आप ज़रूर पढ़िएगा, जिसमें हमने आपका सारा डाउट क्लियर करने की कोशिश किया है, क्या शर्तें हैं, किस प्रकार क्या करना है। इसके अलावा भी कोई डाउट है कमेंट करिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।